तो यार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अटैचमेंट के बारे में। तो देखो यार, अब मैं अटैचमेंट की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यार पबजी लाइट वालों ने एम असिस्ट हटा दिया है, उसके साथ साथ जो रिकॉइल है ना भाई साहब वो कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुका है, इसलिए आपके रिकॉइल को कंट्रोल करने के लिए अटैचमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अब बहुत सारे बंदों को तो यार पता ही नहीं कि यार क्या होती है अटैचमेंट, कैसे इसको यूज़ करते हैं और कौन सी अटैचमेंट का क्या काम है। और यार बहुत सारे बंदों को तो ये भी नहीं पता होगा कि भाई अटैचमेंट होती क्या है। तो देखो यार vertical grip, angle grip, suppressor, compensator, stock, जितनी भी ये चीज़ें हैं ना गाइज, ये आपका रिकॉइल कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। अगर गाइज आपकी गन में एक अच्छी अटैचमेंट लग रखी है ना तो आपका ट्वेंटी परसेंट रिकॉइल तो यार उधर ही कम हो जाएगा। मतलब यार आप इजीली रिकॉइल कंट्रोल कर लोगे और बहुत दूर दूर तक आप स्प्रे दे सकते हो। तो यार आज की इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि यार आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और गाइस मैं गारंटी देता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। जितने भी आप पूछते थे ना भाई यार एंगल ग्रिप से क्या होता है, वर्टिकल ग्रिप से क्या होता है, सारे डाउट्स एक ही वीडियो में आज आपके क्लियर होने वाले हैं। तो यार वीडियो को देखना पूरा और यार इस वीडियो पे लाइक कर देना। आज की इस वीडियो में हम एम करते हैं कंपलसरी लाइक। अब देखो यार कंपलसरी लाइक का मतलब सबको लाइक करना पड़ेगा और जो लाइक नहीं करेगा भाई साहब उसको बीस रुपया फाइन पड़ेगा। अरे यार मजाक कर रहा था, सबके सब लाइक कर देना क्योंकि यार इस वीडियो को बनाने में यार बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है। अभी आप देखना आगे क्या क्या इस वीडियो में होने वाला है। तो चलो यार फाइनली वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो चलो यार सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रिप्स के बारे में। तो यार पबजी लाइट के अंदर ना दो ग्रिप्स हैं, एक है वर्टिकल ग्रिप और दूसरी है एंगल ग्रिप। अब जो वर्टिकल ग्रिप है ना वो हमारा कंट्रोल करती है वर्टिकल रिकॉइल और जो एंगल ग्रिप है ना वो हमारा कंट्रोल करती है हॉरिजॉन्टल रिकॉइल, ठीक है। अब बहुत सारे बंदे ये पूछने वाले हैं कि यार हॉरिजॉन्टल रिकॉइल क्या होता है और वर्टिकल रिकॉइल क्या होता है। अब देखो यार सबसे पहले हम बात करें अगर वर्टिकल रिकॉइल के बारे में तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ। इसमें आप देख सकते हो एक गन का यहाँ पे रिकॉइल मैंने दिखा रखा है और आप यहाँ पे देख सकते हो जो लाइन ऊपर जा रही है ना ये गाइज हमारा वर्टिकल रिकॉइल। जब आपकी गन ऊपर जाती है ना उसको हम बोलते हैं वर्टिकल रिकॉइल। और यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर तो जा रही है हमारी गन, उसके साथ साथ यहाँ पर हमारी गन लेफ्ट राइट भी जा रही है और जो हमारी गन इधर उधर जा रही है ना इसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल रिकॉइल। तो गाइज यार पबजी के अंदर दो तरह के रिकॉइल हैं, एक तो वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल का मतलब अगर आपकी गन लेफ्ट राइट जा रही है उसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल रिकॉइल और अगर आपकी गन डायरेक्ट ऊपर की तरफ जा रही है उसको हम कहते हैं वर्टिकल रिकॉइल। अब देखो यार वर्टिकल रिकॉइल तो बहुत ज़्यादा होता है पर यार हॉरिजॉन्टल रिकॉइल ना वर्टिकल रिकॉइल से काफ़ी ज़्यादा कम होता है। तो ये मैंने आपको सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है कि यार कितनी तरह के रिकॉइल होते हैं पबजी लाइट के अंदर। तो यहाँ पर मैंने आपको सभी ग्रिप्स के बारे में ज्ञान दे दिया है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर मुजल के बारे में। मुजल मतलब जो आपके गन के आगे लगता है बिल्कुल, जैसे कि कंपनसेटर, सप्रेसर और फ्लैश हाइडर। तो यार सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फ्लैश हाइडर के बारे में। तो देखो यार नाम से पता लग रहा है फ्लैश हाइडर, ये क्या करता है गाइज, आपकी गन की फ्लैश को सिर्फ हाइड करता है, उसके साथ ये ना ही रिकॉइल बढ़ाता है और ना ही घटाता है। तो अगर आपको अपनी गन का फ्लैश हाइड करना है ना तो गाइज आप फ्लैश हाइडर को यूज़ कर सकते हो। अब बहुत सारे बंदों को ये भी नहीं पता होगा कि भाई साहब फ्लैश क्या होता है। तो यार फ्लैश का मतलब है आग, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप किसी बंदे को शूट करते हो ना तो आपकी गन से जो आग निकलती है ना, फ्लैश हाइडर उसको जो है हाइड कर देता है और आपकी गन से आग नहीं निकलेगी। अगर आपकी गन से आग निकल रही होगी ना तो गाइज आपको एनिमी ईजिली स्पॉट कर लेता है, फिर आप मर जाते हो, क्योंकि यार आपकी गन से साफ ही आग निकल रही होती है और जहाँ से आग निकलेगी ना वहाँ पर एनिमी की नज़र तो यार ईजिली चले जाएगी। अब हम बात करते हैं कंपनसेटर के बारे में। तो देखो यार कंपनसेटर से क्या होगा, आपकी फ्लैश बिल्कुल भी हाइड नहीं होने वाली है, मतलब आपकी गन से आग निकलेगी ही निकलेगी, ठीक है। उसके साथ साथ बट लेकिन यहाँ पर एक फ़ायदा है, आपका रिकॉइल बहुत ज़्यादा कंट्रोल हो जाएगा। मतलब गाइज अगर आप किसी को स्प्रे दे रहे होंगे ना तो गाइज आपका स्प्रे बिल्कुल ही लेजर जाएगा, एकदम मज़ा आ जाएगा आपको स्प्रे देने में, क्योंकि यार ये ना रिकॉइल को बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर लेता है। अब हम बात करते हैं सप्रेसर के बारे में। तो देखो यार बहुत सारे बंदों को सप्रेसर पसंद भी है, क्योंकि यार इससे बहुत बढ़िया साउंड निकलती है और गाइज इससे ना सारी की सारी साउंड जो है ना वो सप्रेस हो जाती है। मतलब अगर आप घास में लेट के किसी को स्प्रे दे रहे होंगे ना, आपके एनिमी समझ ही नहीं पाएंगे कि यार आप उनको कहाँ से मार रहे हो। सप्रेसर इतनी बढ़िया चीज़ है, बट इसका एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा नुकसान है, वो नुकसान है गाइज रिकॉइल। अगर आप सप्रेसर का यूज़ करते हो ना तो गाइज आपका रिकॉइल ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, मतलब इतना भी कुछ नहीं बढ़ेगा बट बढ़ जाएगा कुछ हद तक, ठीक है, पाँच दस परसेंट तक बढ़ जाएगा। अब देखो यार अगर आपको रिकॉइल कम करना ही है ना तो भाई साहब कंपनसेटर का यूज़ करो। अब देखो यार जितनी भी मैंने आपको चीज़ें बता रखी है ना, ये तो यार पबजी लाइट वालों का मानना है कि ये वाली ग्रिप ऐसा काम करती है, बट लेकिन यार हम कैसे मान ले कि ये वाली ग्रिप ऐसा काम करती है। हम अब लाइव टेस्ट करके देखेंगे कि एक्चुअली कौन सी ग्रिप कैसा काम करती है, ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ लाइव प्रूफ के साथ। तो चलो यार अब हम चलते हैं रूम के अंदर। तो गाइज़ यार यहाँ पर ना हम सारे के सारे अटैचमेंट की टेस्टिंग करने वाले हैं। अभी आप देख सकते हो मेरी घर में कोई भी अटैचमेंट नहीं लगी है और कुछ ऐसा स्प्रे हो रहा है। अब हम यूज़ करने वाले हैं वर्टिकल ग्रिप की। यार वर्टिकल ग्रिप से कैसा स्प्रे होता है ये हम आपको लाइव रिपोर्ट के साथ दिखाएंगे। यार आपके सामने रिपोर्ट पेश करी जाएगी डॉक्टर राइजल के साथ। तो यहाँ पर ये हमारी वर्टिकल ग्रिप वाला स्प्रे। अब हम बढ़ते हैं एंगल ग्रिप की तरफ। तो चलो यार फटक से लगाते हैं हम एंगल ग्रिप। और यहाँ पर आप देख सकते हो भाई साहब कितनी ज़्यादा मेहनत लगी यार वीडियो को बनाने में। तो यार सारे के सारे लाइक कर देना। तो चलो यार अब हम पेश करते हैं आपके सामने रिपोर्ट की यार कौन सी ग्रिप बढ़िया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है नो ग्रिप, यानी कि हमने किसी भी ग्रिप का यूज़ नहीं करा। और यार ये तो यार कुछ ज़्यादा ही आड़ा टेढ़ा चला गया। अब यहाँ पर हम बात करते हैं वर्टिकल ग्रिप के बारे में। तो यार वर्टिकल ग्रिप ने यार अपना काम अच्छी तरीके से निभा रखा है, आप देख सकते हो थोड़ा बहुत आड़ी टेढ़ी जा रखी है बट लेकिन यार वर्टिकल ग्रिप का काम वर्टिकल रिकॉइल कंट्रोल करना है जो कि यार उसने कर रखा है। अभी आप देख सकते हो दोनों के अंदर आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। अगर हम बात करें नो ग्रिप के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हो बुलेट आपको थोड़ी बहुत गैप में देखने के लिए मिलेंगी, पर लेकिन वर्टिकल ग्रिप में आपको बिल्कुल भी गैप देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको सारी की सारी बुलेट्स यहाँ पर चिपकी हुई दिखाई देंगी। अब हम बात करें अगर एंगल ग्रिप के बारे में तो यार एंगल ग्रिप का जो स्प्रे है ना वो यार सबसे ज़्यादा एक्यूरेट है, बट लेकिन इसका वर्टिकल रिकॉइल काफ़ी ज़्यादा है। आप यहाँ पर देख सकते हो बुलेट्स में काफ़ी ज़्यादा गैप है as compare to vertical grip. अगर आप वर्टिकल ग्रिप वाला स्प्रे देखोगे ना तो उसकी बुलेट में बिल्कुल भी गैप नहीं है, बट लेकिन एंगल ग्रिप के अंदर एक बहुत बढ़िया बात है कि इसमें आपका गन लेफ्ट राइट बहुत ही कम जा रखा है। अभी आप देख सकते हो लेफ्ट राइट बिल्कुल भी नहीं जा रखा, बिल्कुल एकदम एक्यूरेट स्प्रे जा रखा है। वो तो यार थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, बट लेकिन एंगल ग्रिप ना सबसे बढ़िया आपको स्प्रे दे देती है। तो चलो यार एक बार हम दोबारा से टेस्ट कर लेते हैं। इस बार हम क्या करेंगे, कंपनसेटर साथ में लगाएंगे, उसके साथ साथ एम फोर का स्टॉक भी लगा देंगे। मतलब सारी की सारी अटैचमेंट हमने यहाँ पे लगा दी है और अभी हमारे पास है वर्टिकल ग्रिप, आप देख सकते हो। तो यार यहाँ पर हमने सारी की सारी अटैचमेंट लगा ली है और अभी हम स्प्रे देने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना सही स्प्रे जा रहा है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो वर्टिकल ग्रिप लग रखी है। अभी हम एक और बार स्प्रे देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको स्प्रे मिल जाता है। अब हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पर एंगल ग्रिप। तो एंगल ग्रिप में आप देख सकते हो कितने बढ़िया तरीके से स्प्रे हो रहा है और यार ये सबसे बेस्ट स्प्रे है अभी तक का। तो गाइज ये रही आपके सामने फाइनल रिपोर्ट्स और गाइज इस रिपोर्ट को मैं लेकर आया हूँ खास डॉक्टर पप्पू की लेबोरेटरी से। तो यार डॉक्टर पप्पू आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ऐसे हमें रिपोर्ट देते रहना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये रही वर्टिकल ग्रिप का स्प्रे। तो गाइज अगर आप वर्टिकल ग्रिप के स्प्रे को देखोगे ना तो यार यहाँ पर आपको एक बात साफ साफ पता चल रही है कि यार हॉरिजॉन्टल रिकॉइल इसमें बहुत ज़्यादा हो रखा है। हॉरिजॉन्टल रिकॉइल का मतलब मैंने आपको बता दिया था कि गन आपका लेफ्ट राइट जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ा सा राइट को स्प्रे जा रहा है। और एंगल ग्रिप की अगर हम बात करें ना तो यार इसका स्प्रे बिल्कुल ही एक्यूरेट है। अगर आप कंपनसेटर का यूज़ करते हो ना और सारी की सारी अटैचमेंट लगा देते हो ना तो यार एंगल ग्रिप आपको बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स देगी। उसके साथ साथ आपका स्प्रे बन जाएगा बिल्कुल ही लेजर। तो गाइज यार दोनों में से विनर है एंगल ग्रिप। अगर आपको दूर स्प्रे देना है ना तो यार आप एंगल ग्रिप का यूज़ करो, आपको काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं कंपनसेटर वर्सेस Suppresser, जो कि यार सबसे बड़ी लड़ाई है। तो अभी हम देखने वाले हैं कंपनसेटर ज़्यादा बढ़िया या फिर Suppresser. तो यार अभी हम स्प्रे देने वाले हैं Suppresser के साथ, देखते हैं यार क्या होता है, कैसा स्प्रे जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने शुरू कर दिया है और यहाँ पर काफ़ी ठीक ठाक स्प्रे जा रखा है। अभी हम यूज़ करने वाले हैं कंपनसेटर। तो देखते हैं यार कंपनसेटर ज़्यादा बढ़िया है या फिर Suppresser. तो देखो यार सबसे ज़्यादा डिमांड इसी चीज़ की आ रही थी, भाई साहब कंपनसेटर यूज़ करें या फिर Suppresser. कोई बोलता है भैया Suppresser ज़्यादा बढ़िया है, कोई कहता है कंपनसेटर ज़्यादा बढ़िया है। तो देखो यार, तो यहाँ पर हम फ्लैश हाइडर का भी यूज़ करके देख लेते हैं, क्या पता यार ये इन दोनों का ही बाप निकले और यही विनर बन जाए। तो ये रही गाइज आपके सामने पूरी की पूरी रिपोर्ट। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फ्लैश हाइडर के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्लैश हाइडर से भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्प्रे जा रखा है उसके बाद अगर हम बात करें कंपनसेटर के बारे में तो यार कंपनसेटर से ना काफ़ी हद तक सही स्प्रे है। यहाँ पर आप देख सकते हो गन ना ही ज़्यादा लेफ्ट राइट जा रखी है, उसके साथ साथ काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट स्प्रे हमें यहाँ पर दिख जाता है। उसके साथ अगर हम बात करें सप्रेसर के बारे में तो यार सप्रेसर का स्प्रे थोड़ा बहुत आड़ा टेढ़ा है। और गाइज यार सप्रेसर की बुलेट में आपको काफ़ी ज़्यादा गैप देखने के लिए मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको कंपनसेटर से कंपेयर करूँ ना तो यार कंपनसेटर के अंदर आपको इतना ज़्यादा गैप देखने के लिए नहीं मिलेगा। और गाइस ज़्यादा गैप का मतलब है ज़्यादा रिकॉयल। फॉर एग्जांपल जिस भी गन में ना आपको ज़्यादा गैप देखने के लिए मिलेगा ना बुलेट में, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख सकते हो सप्रेसर की बुलेट में कुछ ज़्यादा ही गैप है, मतलब आपकी गन यार बहुत ही ऊपर जाने वाली है, मतलब उसका रिकॉयल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यार एक एम पे सप्रेसर भूल के भी मत लगाना, अगर आपको दूर की रेंज में इसको यूज़ करना है तो। अगर आपको क्लोज रेंज में यूज़ करना है ना तो यार सप्रेसर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सप्रेसर को यूज़ कर लेना। बट लेकिन यार दूर की रेंज और मीडियम रेंज में आप कंपनसेटर यूज़ करो या फिर आप फ्लैश हेडर भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो गाइज़ इस वीडियो में मैंने आपको सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है कि आपको कौन सी ग्रिप को यूज़ करना चाहिए और कौन सी ग्रिप को आपको यूज़ नहीं करना चाहिए। मैंने गाइज़ आपको सारी की सारी रिपोर्ट्स दे दी हैं, अब आपको जो बढ़िया लगे ना वो ग्रिप आप यूज़ कर सकते हो। मैंने आपको सारी की सारी ग्रिप्स के बारे में इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो चलो यार आज की इस वीडियो को हम इधर ही ख़त्म करते हैं, मिलते हैं गाइज़ अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.